अगर आपने 2010 में एक Bitcoin खरीदा होता तो आज कितना होता पता है आज होता UAE दिराम में 190,000 दिराम हो जाता है और उसका कोर्ष था उस टाइम पे श्रिप और श्रिप दो दिराम से भी कम और 2016 में अगर आपने 4 Ethereum खरीदा होता तो आज कितना होता है पता है 40,000 दिराम से भी जादा और उसका कोर्ष कितना होता था श्रिप और श्रिप 16 दिराम तो आपने भी नई खरीदा मैंने भी नई खरीदा मैं तो चोटा था बहुत इतना शाथा 2010 में तो आज खरीदते हैं और खरीदने के बाद अपना जो लोगिन आईडी डिटेल्स को अपना नोटबुक में नोट करके उसे भूल जाते हैं 6-7 साल के लिए और वापस आके देखते हैं कि कितना हुआ हमारा कोईंस खरीदने के लिए आप कोई भी प्लाटफर्म यूज कर सकते हैं जैसे कि बाइनांस अमाना में यूज कर रहा हूँ अमाना अमाना में क्योंकि लोकल स्टक भी अविलेबल है गोल्ड भी अविलेबल है क्रिप्टो भी अविलेबल है तो में यूज करने वाला हूँ अमाना में आपको मिनिमाम डिपोजिट अमाउंट जो है 25 डालर हो जाता है लेकिन अगर आप बाइनस यूज करते हैं तो 15 डालर है मिनिमाम अमाउंट तो चलिए खरीदते हैं खरीदने से पहले आप कोई भी कोईन खरीदना चाहते हैं उसे बहुती अच्छी तरीका से रिसर्च कि दोस्तों को पूछिए यूट्यूब पर देखिए नहीं तो इसको में एक लिंक डालके रखते हूंगा MSN स्टॉक जो माइक्रोफ्ट की तरफ से उसमें आपका सारा हिस्ट्री दिखाएगा कि कब उपर गया कब नीचे गया और सबसे स्टाटिंग में प्राइज कितना था और अभी कितना चल रहा है वो भी आप देख सकते हैं तो यह है मेरा अमाना का डास्पोर्ड मेरे पास 3.64 बैलेंस है पहले मैंने सालिक का स्टॉक खरिद किया था और 6-7 दिन के बाद में बेज दिया था तो चलो फिर से हम डिपोजिट कर लेते हैं डिपोजिट के लिए अपना अकाउंट बनाके अपना पास्पोर्ड के साथ में वेरिफाई कीजिए अगर आप अमाना यूज करते हैं तो नई तो आप नेशनल आइडी ड्राइविंग लाइसेंस के साथ भी वेरिफाई कर सकते हैं उसके बात में आपको डिपोजिट पर क्लिक करना होगा 25 डॉल्र मिनिमाँ जो डिपोजिट अमाउंट है अगर आप अप्ल पे से करना चाहते हैं तो अगर आप बैंक ट्रांसवर करते हैं तो कोई भी मिनिमाँट नहीं है तो हम यहाँ पर एपल पे से कर लेते हैं और उसका 25 डॉलर का हो जाता है नाइनी टू दिरम एकर क्स तो पहले का तिन निरंप भी था तो 28 डॉलर हो जाएगा तो मैं आज खरीदने वाला हूँ शिवाई नू कोईन जो मेरा एक फ्रेंड ने भी सुजेस्ट किया था कि तुम एक शिवाई नू कोईन खरीदो और उसको छोड़ दो लॉंग टर्म के लिए 6-7 साल तक के लिए छोड़ दो इसके बाद देख लेना तो गाइज अभी आप देख सकते हैं कि इसका प्राइज कितना कम है 0.000959 और मैं दोस डॉलर का खरीदने वाला हूँ देखते हैं कितना मिलता है 20,85,000 कोईन मिल रहा है मुझे अगर आप सोचो कि इसका कोईन का प्राइज 6-7 साल में ये 20 लाख कोईन का प्राइज एक दिरम भी हो जाता है तो मेरे पास कितना हो गया 20,00,000 दिरम हो गया हाला कि ना हो फिर भी मैं इम्याजिन करने लग रहा हूँ कि अगर इसका प्राइज 10 साल बात में भी बढ़के एक दिरम हो गया ये 0.000983 से हम कैलकुलेट करते हैं अगर हमारा जो कोईन का वैल्डू जो है टू दिरम हो जाता है तो अभी कितना होगा मेरे पास तो हम कैलकुलेट कर लेते हैं तो 20,50,000 x 2 करेंगे तो हमारे पास हो जाएगा 41,000,000 4,000,000 दिरम तो अरफपती बन जाएँगे गाईज तो हाला कि एसा ही हो क्योंकि मैंने खरीदा है आप लोग भी दुआ कर लेना प्लीज यार और यह है जो माइक्रोसप्ट का जो आप देख सकते हैं इस्त्री बागेर यहां पर अपना local stock भी देख सकते हैं UAE का कोई भी stock आप सर्च करके यहां पर देख सकते हैं इसका यहां पर suggest भी आपको buy करना है और hold पर रखना या फिर sale करना है यह सब कुछ आपको suggest करता है इसका link में description में रखके आपको देदूँगा वहां से आप जाके आप check कर सकते जो भी आप इस्टक खरिदने वाले हो उसे आपको अनलाइज करना उसको जानना उसका इस्ट्री जानना पहती ज़रूर्द थे जैसे कि में देख रहा हूं एतिसलत का यहां पर नाइंटीन दिरा में कोर्श चल रहा है और अभी यहां पर सजेस्ट कर रहा है कि होल्ड पे र झाल को